हेलो फ्रेंट्स वेल्कुन डूम मैं यूट्यूब चैनल तिंक टेक्निकली रहा आज किस वीडियों डिस्कस करेंगे कि अगर आप कोई ओनलाइन फॉर्म फिल करते हैं अपने स्मार्टफॉन से तो आपको पता है जो पिच्चर होती है उसका एक पर्टिक्लर साइज होता है उसका साइज 10-20KB के बीच में होता है और जो फोटो होती है उसका जो साइज है वो 20-50KB के बीच में होता है लेकिन यह सारी प्रसेस आप मॉइल में कैसे करेंगे तो इसके लिए आज की वीडियो में आपको सारा प्रसेस बताऊंगा तो जैसे यहां पर मेरा स्मार्टफ Web Resizer तो यह देखेए, फरंड पे आगया Web Resizer इसको आप क्लिक कर दीजिये, क्लिक करने के बाद जो इनकी Official Website यहां पर आपको Linkckt मिल जाएगा तो आप उसको क्लिक कर दीजिये क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा यह आप यहां से देख सकते हैं प्रॉपर सेटिंग के लिए जैसे आप डेक्स्टॉप में यूज करते हैं यहां पहले थ्री डॉट्स पे क्लिक करिए क्लिक करने के बाद नीची आप जाएंगे तो यहां से desktop site को on कर दीजिए अगर आपका on नहीं है फिरल मैंने पहले से on किया है इससे क्या होगा जैसे आप desktop में पूरा website यूज करते हैं वैसे आपका website यहां पर open हो जाएगा तेन after that आप क्या करेंगी उपर पर देखिया रहा है Resize Photo है तो मुझे 시간이 यहांसे फोटो चूज करनी पड़ेगी तो मैं हारि साइज फोटो पो पर क्लिक कर रहा हूं और यहां पर देखिये आएगा upload फोटो तो मैं यहांसे upload फोटो पर क्लिक करूँ गा और कहां से करेंगे आप मुझे करनी है आप फाइल्स में से तो मैं फाइलज में गया और यहां पर अगर आपको फॉट वी फोटो चाहिए वह देख लीजिये यहां यहां पर there are so many photos, आप देख सकते हैं आपकी photo का है, यह देखे मुझे यह photos लेनी है, इनका size थोड़ा बड़ा है, उपर वाले का मैंने convert किया है, तो आप इन में से कोई photo ले लीजिए, so मैं यह photo ले रहा हूं, तो इसको मैंने click किया, तो click करने के बाद आप इसको यहां से upload image पर click करेंगे, तो मैंने upload image पर click किया, तो यह थोड़ा time लेगी upload के लिए, तो यहां से देखे picture upload होगी, यह आपकी original है, sorry, this one, this one is your original image, और यह आपकी optimize है, मतलब जो इसमें आप changes करेंगे, वो आपकी यह picture होगी, और यह वाली आपकी original picture है, this one, now, नीचे देखे इस picture का जो size है, अभी show कर रहा है, जो original size है, वो यह है, और जो हमने, इसका size अभी convert हो गया, वो यह हो गया, अगर तो आपका by default size convert हो जाता है, that's okay, अगर नहीं होता, तो फिर आप क्या करेंगे, आपने सिरफ दो ही यहां पर देखने है, कि देखे, यहां new size आ रहा है, और दूसरा यहा यहां पर setting करेंगे, जैसे देखे, अभी मुझे जो image है, इसका मुझे चाहिए 15 kb से below size, लेकिन अभी यहां पर कितना है, 28, .18 kb, 24.18 kb, तो मैं यहां जा रहा हूं new size पर यहां से मैंने, जो इसका size है, यहां से मैंने 400 की जगा कर लिया 350, और नीचे जो यहां image quality है, यहां पर मैंने कर लिया 70%, और नीचे से यहां से डनना है सभी, और उपर देखे, आप जाएंगे, तो यहां पर apply changes लिखा, इस पर click कर दीजिए, जब मैंने apply changes पर click किया, तो यहां पर देखे, processing होगी यहां पर, और उसके बाद हम देखते हैं, इसका new size क्या बना, यह देखे, new size 16.97 KB बन गया, लेकिन अभी तक जो मेरा size था, वो मेरा, चितना मैं चाहता था, वो नहीं बना, तो आप कैसे करेंगे, फिर से देखिए, तो यहां पर मेरा back आगया, फिर से मैं सारी process आपको बता देता हूं, back आजे, कोई उश्यू नहीं है, आप उसको set कर लिए, लेकिन यहां से जो मैंने size set किया था, 350 किया था, तो यहां पर मैं 300 कर लेता हूं, 300 और नीचे मैंने किया था, 75 तो यहां पर मैं 70 कर लेता हूं, तो यहां पर मैंने 70 कर लिया, और उपर scroll किया, apply changes पर मैंने click किया, मुझे चाहिए था 15 या 15 से below, तो जब मैंने apply changes पर click किया, तो यह देखिए यहाँ जो चेंजे से वो अपलाई हो गया और जितना मुझे साइज चाहिए था यहाँ पर कनवर्ट हो गया 15 यह 15 से बिलो यह तो मैंने फोटो के लिए किया सेम आप सिगनेचर के लिए भी यही कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए जो इसका ओरिजनल साइसा वो कि उसको गैलरी में जाकर अपने फॉर्म में अपलोड कर सकते हैं सो फ्रेंट्स काफी ज्यादा इजी मेथर्ड है विकॉज सबी के पास लैपटॉप नहीं होता डेक्स्टाप नहीं होतार काफी ज्यादा कैंडीडेट साज अपने फॉन से ही सारा प्रोसेस करते हैं लेकिन साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर स्क्राइब करना मत भूलिए आप जैसे और भी जो यूजर्स हैं जो अपना ओनलाइन फर्म वेरा फिल करते हैं उनको भी स्पूर्सस के बारे में पता लग सके और अपना सिगनेचर और फोटो का वो भी साइज छोटा कर जाके अपनी रिक्वार्मेंट के कॉर्डिंग जो भी पर्टिक्लर फॉर्म की रिक्वार्मेंट है तो थैंक यू फ्रेंट्स फो वाचिंग इस वीडियो और फो यू प्रीचियस ताइम